दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ITC Ltd और LIC Ltd के साथ में टोटल में 12 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है DRC system India limited. DRC system India का जो शेयर प्राइस है वो सिक्सटी सिक्स रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Stock Bonus अनाउंस कर दिया है टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दो शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है think Inc pictures limited. Think Inc pictures का जो शेयर प्राइस है वो एट्टी फाइव रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है फर्स्ट ऑफ मार्च को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock bonus and stock split को लेकर के रहने वाला है। तो अगर पहली मार्च को कंपनी Bonus एंड स्प्लिट दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस कर देती हैं तो डेफिनेटली हम लोगों को इस स्टॉक के अंदर में एक काफी ज्यादा शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। तो जरूर से थिंक इंक पिक्चर्स के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर फर्स्ट ऑफ मार्च के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है vibrant global capital. Vibrant global capital का जो शेयर प्राइस है वो एट्टी टू रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट टू फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपए पच्चीस पैसे का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Fineotex chemicals limited. Fineotex chemicals का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट टू जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपए बीस पैसे का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एनएमडीसी लिमिटेड। एनएमडीसी का जो शेयर प्राइस है वो टू हंड्रेड एंड थर्टी एट रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है फाइव पॉइंट सेवन फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पांच रुपए पचहत्तर पैसे का Dividend दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है क्राइसिल लिमिटेड। क्राइसिल का जो शेयर प्राइस है वो 4700 4800 रुपीस के रेंज पे ट्रेड हो रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 28 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में अट्ठाईस रुपए का Dividend दिया जाएगा। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है auto riders international limited. Auto riders international का जो शेयर प्राइस है वो थर्टी फोर रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है फर्स्ट ऑफ मार्च को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो Dividend को लेकर के रहने वाला है। अब कंपनी ने Dividend को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट ऑलरेडी एडवांस में ही अनाउंस कर दी है, जो कि फिफ्टींथ ऑफ मार्च की रहेगी। तो पहली मार्च को कंपनी जो भी Dividend अनाउंस करती है, अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको इस कंपनी के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि 15 मार्च से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है IndSIL hydro limited. IndSIL hydro limited का जो शेयर प्राइस है वो सिक्सटी टू रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट टू जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 20 पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है धात्री उद्योग लिमिटेड। धात्री उद्योग का जो शेयर प्राइस है वो टू हंड्रेड एंड टेन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दस दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है LIC यानी कि life insurance corporation of India. LIC limited का जो शेयर प्राइस है वन थाउजेंड फोर्टी रुपीस के आसपास में चल रहा है। एंड LIC की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। Basically the Hindu business lines करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है। And the Hindu business lines की जो टोटल टीम है उसके अंदर में काफी जाने माने रिसर्च एनालिस्ट और साथ ही साथ में काफी जाने माने टेक्निकल एनालिस्ट मौजूद हैं। अब द हिंदू बिजनेस लाइंस ने जो है LIC के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन थाउजेंड फोर हंड्रेड and fifty rupees का दिया है। तो लगभग एक हजार चालीस रुपए से लेकर के 1450 यानी कि साढ़े चौदह सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे the Hindu business lines expect करके चल रहा है LIC Ltd के शेयर के अंदर में। अब सभी को पता है काफी जानी मानी और काफी दिग्गज कंपनी है, साथ ही साथ में लास्ट दो तीन महीने के अंदर में काफी अच्छे रिटर्न्स ऑलरेडी अपने इन्वेस्टर्स को दे चुका है और साथ ही साथ में जो आईपीओ प्राइस था उससे तो काफी ऊपर अब ट्रेड कर रहा है, तो एक काफी अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके पास में हो सकता है। एंड ये जो फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का टारगेट है ये आपका मिड टर्म का टारगेट रहेगा, मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म का। तो अगर आप लोग चाहें तो LIC Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। कंपनी और सेक्टर दोनों के अंदर में पोटेंशियल काफी ज्यादा हाई है, आपको आने वाले टाइम में काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स यहां से मिल सकते हैं। तो जरूर से LIC Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ITC Ltd. ITC Ltd का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड आईटीसी की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे जी बिजनेस करके काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and I am damn sure आप लोगों ने जी बिजनेस का नाम जरूर से सुना होगा। अब जी बिजनेस ने जो है ITC Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो फाइव हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव rupees का दिया है। तो लगभग चार सौ पंद्रह रुपए से लेकर के पांच सौ पच्चीस रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे जी बिजनेस एक्सपेक्ट करके चल रहा है ITC Ltd के शेयर के अंदर में। अब आईटीसी में पर्सनली बताऊं तो पोटेंशियल काफी ज्यादा है, काफी लंबे टाइम से कोई ज्यादा बड़ी रैली हमें इसके अंदर में देखने को नहीं मिली है एंड जब भी आईटीसी का शेयर यहाँ पे चलना स्टार्ट करेगा तो काफी अच्छा खासा रिटर्न आपको देने वाला है। तो जरूर से अगर आप लॉन्ग टर्म विजन रखते हैं तो आईटीसी के शेयर के अंदर में जरूर से इन्वेस्ट कीजिएगा। 527 का टारगेट तो कुछ भी नहीं होगा, लॉन्ग टर्म में इससे भी कई गुना ज्यादा बड़ा टारगेट आईटीसी आपको दिखा सकता है। तो जरूर से ITC Ltd के शेयर के ऊपर में आपकी खास नजर बना के रखिएगा। हल्की बहुत गिरावट में मिले तो ले सकते हैं, अभी करंट प्राइस पे भी कुछ क्वांटिटीज उठा सकते हैं। काफी इजीली 525 रुपीस का टारगेट आपको मिड टर्म के अंदर में अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो आईटीसी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा और ITC Ltd और LIC के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही बारह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.